हेलो बाई मैं अब वंकीत अब क्या होगा एस्पी 125 का मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ भाई सिर्यस होगे बोल रहा हूँ बाई SP 125 का हाल खराब होने वाल है, इवन SP का ही नहीं, साइन का भी, रेडर का भी, इवन पॉल्जर का भी, एक्स्ट्रीम, गलैमर, सुपर स्प्लेंडर, सब का हाल खराब कर सकती है, जो हाल फिलाल में लाँच हुई है, अब वो कौन सी बाइक है, वो तो आपको वीडियो देखने जो हाल फिलाल में लाँच हुई है, अभी बहुत भाईयों को पता होगा, लेकिन बहुत भाईयों को नहीं भी पता होगा, ये एक एलेक्टरी कम्यूटर भाईक है भाई, अभी हमारे इंडर्न मार्केट में एलेक्टरी कम्यूटर भाईक भीगा करती है, लेकिन बहुत कम trusted company के तरब से एक भी बाइग नहीं है बाई ओला वालों ने showcase करा था लेकिन वो commuter बाइग नहीं है वो थोड़ी sporty है टाइप की है लेकिन रिवोल्ट ने बाई बहुती अच्छा दाओ खेला है इस बार ये लोग एकी product को अभी तक बेचा करते थे जिसका नाम RV 400 था वो बाई एक लग 25 रुपे गाया करती थी जिसमें 1500 किलोमेटर के लपेट में रेंज मिलता था पर चार्ज है लेकिन भाई ये जो बाई इन्हों लॉंज कर रहा है ये दूसरा प्रोड़क्ट है उनका RV1 इसमें दो मॉडल इन्होंने निकाला है स्टार्टिंग प्राइज इन्होंने 81,147 रुपे रखा है भाई अन रोड जी हमसी बोल रहो है 81,147 रुपे अनली अन रोड एक सो रुम नहीं अन रोड है हर चीज बताता हूं भाई क्या कैसे इस बाईक में दे रखा है डिटेल में बताऊंगा काफी मज़ाने वाला है सबसे पहले वेरियंट बगर की बात कर लेते हैं इसमें दो वेरियंट मिलेंगे आपको RV1 और RV1 प्लस है अभी दोनों वेरियंट में बस बैटरी और रेंज का डिफरेंस है इसके अलावा ओबरॉल गाड़ी एकदम सेम है भाई दोनों में आपको सेमी कलर मिलता है चार चार है बाकि रहापात में मोटर का क्योंकि बाई गाड़ी में मतलब खासकर इलेक्टरी गाड़ी में मोटर और बैटरी में होता है तो इसमें अपने को 2.8 किलो वाट का मिड़ ड्राइव मोटर दे रखा है जो इनकी RV400 है उसमें ह बाइक बोलेंगे बहुत कमी लोग इसको पकड़ पाएंगे कि यह इलेक्टरीक वाली है क्योंकि हम मोटर तो सापक पाता चल जाता है लेकिन आप इसमें चैन वाला सिस्टम है तो हर कोई कहेगा कि पेट्रोल वाला है बागी में बैटरी की बात करें तो अगर आपको 2.2 क किलोवाट का लीथियम आइन फोस्पेट वाला बैटरी मिलेगा और अगर आप पे आरभी वन प्लस लोगे जो टॉप मोडल है वह भाई 3.2 किलोवाट आवर के साथ मिलेगी आपको बैटरी की बात कर रहा हूं वहीं अगर आप इनका टॉपेट मोडल लेते हो आरभी वन प्लस तो उसमें आपको 3.2 किलोवाट आवर का बैटरी मिलेगा जो की लीथियम आइन फोस्पेट रहेगा उसमें आपको रेंज तोड़ा जाद मिलेगा रेंज वेगर के बारे मैं बताता हूं भाई को ठक ठक करने लगा हाथ है बैटरी और मोटर के बारे मैंने बता दिय देंज आगे चल के बताऊंगा रेंज भी काफी अच्छा है भाई थोड़ा लुक और डिजाइन पर बात कर लेते हैं देखो कहने को तो यह कम्यूटर टाइप की बाहिए लेकिन डिजाइन कम्यूटर भी है और थोड़ी रेट्रो भी है और थोड़ी अस्पोर्टियर भी काफी अच्छा इन्हों ने बनाया मैंने वीडियो गर देखा भाई तो लोग बाग बैट के दिखा रहे थे तो काफी मतलब कमफटेवल टाइप की है सिटीवेटी में चलाने में काफी गाड़ी मज़ा देने वाली अपने को अभी रेंज बगर की बात करें तो इसमें अगर अब टॉपेंड लेते हैं तो एक सो साथ किलोमेटर का रेंज मिलेगा तो रियल लाइप में 120 तक चली जाए कंपरी तो ज्यादा ही क्लेन करती है बाई आई डिसी रेंज होता है ना तो 120 तक टॉप मोडल चला जाएगा और बेस साथ सत्तर के पीच में चला जाएगा बाई यहाँ चार्जिंग टाइम की बात करें तो दो घंटे 15 मिनट लगेगा बाई दोनों को चार्ज करने में 0-80% तक है तो चार्जिंग में कुछ ज्यादा नहीं है बाई मतलब आपमान के चलो तीन घंटे में मुश्किल से दोनों गाड़िया फुल चार्ज हो जाएग रियों की फास चार्जर भी इन्होंने देने का वादा कर रहा है इंसको ताइम लगता था चार्ज होने में लेकिन इसमें बाई इन्हो ने फास चार्जर दीया जो काफी सही चीज़ है बागी इसमें पने टॉब स्पीड 20 के टे के एक डे तक मेन आ किसी में भेदबावं सस्पंजान दे रखा है फ्रेंट में जबकि आर्वी 400 में यूजडी आता था वो महेंगी इसको सस्ता बनाने के लिए इन्हों भी इसको पेख दिया है इसमें जुडल स्प्रिघ में काफी अच्छा दिया ँड़क इसमें न इसमें काफी और इसमें मैं छो आपके बागी ब्रे की बात करते हो जिसके Francis में भी 240 आप रियार में दिस ब्रेक दे रखा है computer segment में पहली बार अपने को rear में disc brake मिला है इसी गाड़ी में नहीं तो कोई भी company नहीं देती पेट्रोल वाली भी नहीं देती तो 240 mm का disc brake दे रखा है आगे पीछे बाकी ABS वगरा नहीं मिलेगा combi braking system का setup दे रखा है बगी हां रहा बाद features वेगरा का तो इसमें all LED का setup दे रखा है boot space आपको थोड़ा सा मिल जाएगा seat के नीचे ज्यादा नहीं थोड़ा सा दे रखा है charger वेगरा carry कर सकते हो इसके लाब full digital meter console दे रखा है जिसमें basic features है भाई mobile connectivity turn button navigation वेगरा नहीं है USB side आपको top model में मिल सकता है लेकिन base variant में मेरे हिसाब से नहीं दे रखा है इसके अलाब मिटर कंसोल के features की बात करें तो battery temperature, time, speed, mode और basic सारा features मिल जाता है लेकिन main चीज़ नहीं मिलता mobile connectivity वेगरा क्योंकि भाई price बहुत ही कम है न बागि तीन modes मिल जाएंगे eco, normal, sport जो कि side में button दे रखा है उसे आप operate करोगे इसके अलबा reverse button भी दे रखा है इसमें पीछे चक्का भी घुमा सकते हो इसके अलबा इसमें आपको cruise control नहीं मिलता top end variant और base variant किसी में नहीं मिलता है बागि रहा बाद dimension का तो इसपे आप 200 kg तक आदमी को बैठा सकते हो मतलब 500 kg वजन आप इसपे रख सकते हो और रख के चला सकते हो जबकि इनकी RV 430 उसपे मातर आप 300 kg तक ही loading capacity कर सकते है लेकिन इसपे 200 kg का दे रखा है बोरा और बाई जि पांच फिट का बंदा आराम से चला सकता है इसके रहाव 180 mm का ग्राउंड केस दे रखा है इसपी में 165 अठाता है वाई ग्लैमर में 180 आता है तो यह गाड़ी खेत हो तुमें चलाने के लिए बहुत ही बढ़ी है मतलब खेत में नहीं मतलब खराब रास्ते में चलाने के ल जान लेते हैं या मोटर वरेंटी के बारे में जान लेते हैं वैसे इन्होंने कुछ बताया तो नहीं है बैटरी और मोटर प्राइजिंग कम है लेकिन बैटरी मोटर काफी सभी दे रखाए इसमें प्राइजिंग की बात कर लेते हैं जिसमें आपको 100 किलोमेटर का रेंजी मिलेगा वहें कर आप टॉप मोडल लेते हो तो उसका भाई प्राइजिंग इन्हों ने रखा है प्राइजिंग 18147 रुपे सो हो रहा है क्योंकि 10,000 अपने को सबसेडी मिल जाएगा तो मान लो नब्याजन संदावी रुपे के लपेट में टॉप मोडल पड़ेगा अपता ली सो तो हो रहा है लेकिन मिलेगा की नहीं मिलेगा इसके बारे में मेरे को जनकारी नहीं है बागी हाँ अगर इतने प्राइजिंग में मिलने लगे न भाई तो मैं तो कहूँगा एसपी फेस्बी को छोड़ तो भाई बहुत ही सही प्राइजिंग है यार एक 80,000 रुपे माज ग्रेट में क्या मिलता है भाई फोन मिलता है और यहाँ पे आपको एक बाईक मिल रहा ह लेकिन बाई ओला का भी दिलेवर नहीं हो रहा है ना देखते हैं बाई जब मार्केट में आता है तो दोनों गाडिया कैसी एक दूसरे से लड़ाई करती है लेकिन रिवोल्ट वालों का में टार्गेट है भाई कम्यूटर सेग्मेंट की 125 सिजी बाई कि क्यूंकि बाई ज अभी इलेक्ट्रिक पर खुस नहीं रह सकते हैं यह चीज है लेकिन जो बचत करना चाहते हैं उनके लिए तो भाई डेफिनेटली इलेक्ट्रिक बहुत ही बढ़िया है आपके कह रहा है इस गाड़ी के प्रती मुझे कमेंट में जरूरू बताना आपको यह कैसी लगी यह कह सकते हैं आई होप आप सभी को इस वाले वीडियो में सब चीज समझ आ गया होगा कुछ भी डाउट हो कुछ भी क्वाई रही हो तो कमेंट सेक्शन खूला हो बाई बिंदास आप कमेंट करो चलो वीडियो देखने के लिए आपका धन्वाठ धेंक्यू सो मज भाई हो द